नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है नई वीडियो में। आज के इस डेली रिवीजन mcq की वीडियो हम देखेंगे इसका पार्ट नंबर 16। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा, कौन सी प्रणाली भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान भूमि राजस्व प्रणाली से संबंधित नहीं थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है दस्तक। अगला क्वेश्चन है, कौन सा दूसरा प्रांत था जिसने सहायक संधि को स्वीकार किया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है मैसूर। अगला क्वेश्चन है, मेरठ छावनी में अठारह सौ सत्तावन के सैनिक विद्रोह की शुरुआत कब हुई थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। अगला क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू ने 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि को नियति से विदा शीर्षक भाषण कहाँ दिया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि संसद या संविधान सभा में। अगला क्वेश्चन है, 1946 की अंतरिम सरकार की कार्यकारी परिषद के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, रामायण के रचयिता वाल्मीकि का आश्रम निम्नलिखित में से कहाँ स्थित था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है पडरौना। अगला क्वेश्चन है, निर्देशों का एक संग्रह है जो कंप्यूटर द्वारा निष्पादित किए जाने वाला एक विशिष्ट कार्य है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि सॉफ्टवेयर। अगला क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन किससे संबंधित था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि पंचायती राज संस्थाएं। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि अनायमुड़ी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा आधारित संरचना कारक या इंफ्रास्ट्रक्चरल फैक्टर्स कृषि विकास से संबंधित नहीं है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है खनन। अगला क्वेश्चन है, मैक्सिको की खाड़ी किसके द्वारा अटलांटिक महासागर से जुड़ी हुई है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि फ्लोरिडा जलसंधि। अगला क्वेश्चन है, व्यावसायिक उपयोग के लिए सब्जियां, फूल और फल उगाने की प्रक्रिया के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है अर्बोरिकल्चर। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है 24 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, हवाई ज्वालामुखी निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि ढाल ज्वालामुखी का। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कानून के समक्ष समानता प्रदान करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है 14 या फिर 14। अगला क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्यों से संबंधित अनुच्छेद इक्यावन ए को संविधान में द्वारा सम्मिलित किया गया। तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि बयालीसवें संविधान अधिनियम। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज व्यवस्था के तहत ग्राम सभा के सदस्य कौन हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है पंचायत क्षेत्र में मतदाता के रूप में पंजीकृत सभी वयस्क सदस्य। अगला क्वेश्चन है, ग्रीनविच मीन टाइम से भारतीय मानक समय कितना आगे है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है 5 घंटे 30 मिनट। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी झील मणिपुर में स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है लोकटक झील।
अगला क्वेश्चन है, कौन सी जनजाति नीलगिरी पहाड़ियों में नहीं पाई जाती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है मोघ। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा वित्तीय आयोग संस्थापित कितने साल के अंतराल पर किया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है पाँच वर्ष के लिए। अगला क्वेश्चन है, गोदावरी नदी महाराष्ट्र के किस जिले में पश्चिमी घाट की ढलानों से निकलती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है नासिक। अगला क्वेश्चन है, कार्यकारी शक्ति विभिन्न विषयों पर किसके पास रहती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है केंद्र के पास। अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार के कार्यकारी अधिकारी कौन है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है गवर्नर। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की पहली महिला गवर्नर कौन थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए, जो कि श्रीमती सरोजिनी नायडू। अगला क्वेश्चन है, निर्वाचन आयोग किसके लिए चुनाव नहीं करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि स्थानीय निकाय। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह में चौसा की लड़ाई में हुमायूं को किसने हराया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि शेर शाह सूरी ने। अगला क्वेश्चन है, श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है झेलम। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के बंटवारे को किसने खारिज किया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि लॉर्ड हार्डिंग। दोस्तों, आज का अगला और आखिरी क्वेश्चन है, आगा खां कप किस खेल से संबंधित रखता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि हॉकी से। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।